C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है श्रिंखला कविता मंजरी साथियो कविता मंजरी श्रिंखला में आपका स्वागत है इस श्रिंखला में आज प्रस्तुत है हिंदी साहित्ते के सुप्रसिद कवी भवानी प्रसाद मिश्र की कविता धर्ती पर तारे तो आईए सुनते हैं इस कविता की संगीत मैं प्रस्तोती गुष्से के मारे सारे के सारे आस्मान के तारे दूपड़े धरती के उपड़ जर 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 अगर तो बत लाओ क्या क्या होगा गुष्से के मारे सारे के सारे आस्मान के तारे दूपड़े धरती के उपड़ धरती पर आकाश बिछेगा किर्णों चे हर कदम सिचेगा चंदा तक चड़ देका मतलब नहीं बचेगा गुष्से के मारे सारे के सारे आस्मान के तारे दूपड़े धरती के उपड़ मगर एक मुश्किल आएगी कब जाएगी रात और दिन कब आएगा कब मुर्गा बोलेगा कब सूरज आएगा कब बाजार भरेगा कब हम सब जाएगे सोने कब जाएगे लोग बढ़ेगे कब किसान बोने कब मा हमें उठाएगी मुहा धुलेगा जल्दी जल्दी भागेंगे हम्यों की अभिस्कूल खुलेगा गुस्से के मारे सारे के सारे आसमान के तारे दूपडे धर्ती के उपड नाहक है सारे सवाल ये हम सब 2400 घंटों जागेंगे कूदेंगे खेलेंगे हरतारे से बात करेंगे मगर दूसरे लोग बात उनकी क्या सोचें उनसे कुछ भी नहीं बना तो पापड़ बे लेंगे गुस्से के मारे सारे के सारे आसमान के तारे दूपडे धर्ती के उपड धर्ती के तारे साथियो इस गीत को सुनकर आपके मन में जरूर किसी और कविता को गाने गुन-गुनाने की इच्छा हुई होगी तो क्योंना आप किसी और कविता को गुन गुनाने की कोशिश करें या फिर किसी कविता की रचना करें और उसे गाएं गुन गुनाएं धर्ती के तारे अभी आप सुन रहे थे इस कविता की संगीत में प्रस्तुती गायन्स्वर विनोध वैद्य, विशे सैयोजन रविंद्र कुमार, ध्वन्यंकन बटिलैंग डिंग्डो, शानु मुक्सीम और सरोज महापात्र, निर्माण सहयोग मयंक थपलियाल, निर्माण, निर्देशन तथा ध्वनिसंपादन, वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुत C-I-E-T-N-C-E-R-T, ने दिल्दी